प्रस्तुत वीडियो में हम शनि की साढ़ेसाती के संबंध में जानेंगे। साढ़ेसाती का क्या तात्पर्य है, यह कब लगती है, साढ़ेसाती लगने से क्या प्रभाव दुष्प्रभाव होते हैं तथा साढ़ेसाती के कष्ट से बचने के क्या उपाय हैं, ये सारी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। आप में से किस किस के ऊपर साढ़ेसाती का क्या प्रभाव रहा है कमेंट करके जरूर बतलाइएगा। आइए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। शनि का जन्म, स्वरूप, स्वभाव, गुण, दोष, शनि की दशा, साढ़ेसाती, शनि की ढैया आदि में होने वाली परेशानियों, बीमारियों तथा उनकी शांति के विषय में हमने एक विस्तृत वीडियो बनाई है। आप आई बटन में जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उससे आपको शनि के विषय में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। शनि की साढ़ेसाती का नाम आते ही हमें इसके कष्टों के बारे में सोचकर परेशानी प्रारंभ हो जाती है, जबकि शनि की साढ़ेसाती कुछ लोगों के लिए लाभकारी भी सिद्ध होती है। साढ़ेसाती का अर्थ है साढ़े सात वर्ष। शनि को मंदचर कहा गया है। ये धीरे धीरे चलते हैं तो इन्हें एक राशि से दूसरी राशि पर जाने में कुल ढाई वर्ष का समय लगता है। इसे यदि हम दूसरी तरह कहें तो शनि एक राशि पर ढाई वर्ष तक रहते हैं। साढ़ेसाती तीस वर्ष में एक बार आती है, क्योंकि शनि एक राशि पर ढाई वर्ष रहते हैं और राशियां होती हैं बारह, तो बारह गुणे यदि हम ढाई करेंगे तो यह तीस वर्ष होगा। कहा गया है कि एक दीर्घायु व्यक्ति के जीवन में तीन बार साढ़ेसाती आती है। अब प्रश्न यह होगा कि हमें कैसे पता चले कि हम पर साढ़ेसाती लगी है या नहीं। इसके लिए हमें यह जानना जरूरी होता है कि वर्तमान में शनिदेव किस राशि पर गोचर कर रहे हैं, किस राशि पर हैं। शनि की साढ़ेसाती एक साथ तीन राशियों को प्रभावित करती है। शनि जिस राशि पर हों उस राशि पर साढ़ेसाती रहेगी, उससे पीछे वाली राशि पर रहेगी तथा उससे आगे वाली राशि पर भी साढ़ेसाती रहेगी। माना कि आपकी जन्म की राशि है कुंभ। जब शनि गोचर करते हुए कुंभ से पहले की राशि मकर पर आएंगे तो कुंभ की साढ़ेसाती प्रारंभ हो जाएगी। जब तक मकर पर रहेंगे अर्थात ढाई वर्ष मकर पर रहेंगे वह समय, और फिर कुंभ पर आएंगे, ढाई वर्ष वहां रहेंगे तो ढाई ढाई पाँच हुआ, उसके बाद जैसे ही कुंभ से अगली राशि मीन पर जाएंगे और ढाई वर्ष रहेंगे तो वह समय अर्थात पाँच धन ढाई कुल हुआ साढ़े सात वर्ष। यही साढ़े सात वर्ष ही शनि की साढ़ेसाती कही जाती है। जन्म राशि पर या जन्म राशि से द्वितीय या द्वादश पर जब गोचर से शनि होता है तो साढ़ेसाती होती है। शनि को न्याय का देवता कहा गया है। शनिदेव अपनी दशा में लोगों को उनके कर्मों के अनुसार दंड देते हैं। कुंडली में शनि की स्थिति भी इस प्रभाव को बढ़ाती और घटाती है। शनि की साढ़ेसाती आने पर निम्न कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। सोचने समझने की शक्ति का खत्म हो जाना या कम हो जाना, उन्माद पैदा होना, खान पान आहार व्यवहार का बिगड़ जाना, आत्महत्या जीव हत्या आदि का विचार उठना, मादक पदार्थों का सेवन करना, गलत लोगों की संगति पड़ जाना, वात विकार, गठिया, साटिका, मोटापा, गुप्त रोग, बवासीर, भगंदर, फोड़े फुंसी हो जाना, पाचन क्रिया का नष्ट हो जाना, सट्टा जुआ लॉटरी में अपने धन को बर्बाद कर देना, आंतों का रोग, आमाशय का रोग, अनैतिक व्यभिचार, हस्तमैथुन, समलैंगिक संबंध, नस और जोड़ों से संबंधित रोग, सिर दर्द, नेत्र पीड़ा, मूर्छा, मिर्गी, हिस्टीरिया, दौरा पड़ना, टीबी, कैंसर, पसीने में बदबू होना आदि अनेकों रोग व्याधि पीड़ा शनि की साढ़ेसाती या दशा में हो सकते हैं। शनि की साढ़ेसाती के कष्ट के निवारण के लिए भगवान शिव की उपासना, महामृत्युंजय मंत्र जप हवन आदि कराना, रुद्रार्चन रुद्राभिषेक आदि कराना तथा भगवान रुद्र के अवतार हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए। शनि पीड़ा निवारण के लिए वाल्मीकि रामायण में वर्णित सुंदरकांड का पाठ करना, कराना एवं सुनना श्रेयस्कर बतलाया गया है। नित्य हनुमान जी का दर्शन, हनुमान चालीसा आदि का पाठ करना चाहिए। शनि मंगल के दिन विशेषकर सरसों या तिल के तेल का दीपक हनुमान जी के सामने या पीपल वृक्ष के नीचे जलाना चाहिए। दीपक में थोड़ी सी काली तिल भी छोड़ना चाहिए। शनि मंत्र का वैदिक, तांत्रिक या बीज मंत्र का अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार जप कराकर उसका दशांश हवन, दशांश तर्पण, मार्जन, ब्राह्मण भोजन आदि कराना चाहिए। शनि पीड़ा से मुक्त के लिए छाया पात्र का दान करना चाहिए। जप, हवन आदि के बाद शनि के निमित्त दान करना चाहिए। शनि की जप संख्या तेईस हजार बतलाई गई है। इसे कुछ लोग चतुर्गुणित भी मानते हैं।
बांस की डलिया में इन दान सामग्रियों को अपनी शक्ति के अनुसार लाकर ब्राह्मण को दान देना चाहिए। नीलम, काला तिल, काला उड़द, तिल का तेल, सरसों का तेल, काला कपड़ा, कुर्थी, लोहा, भैंस, काली गाय, काला पुष्प, जूता, कस्तूरी, सोना तथा दक्षिणा लेकर शनि पीड़ा निवारण के लिए संकल्प पूर्वक दान करना चाहिए। जो वस्तुएं प्राप्त न हों उसके निमित्त द्रव्य देना चाहिए। दान आदि शनिवार को सायंकाल में करना चाहिए। शनि पीड़ा निवारण के लिए नीलम, नीली, जमुनिया आदि धारण करना चाहिए। मध्यमा अंगुली शनि की अंगुली बतलाई गई है। जो भी रत्न अंगूठी आदि पहने उसी में पहनना चाहिए। काले घोड़े की नाल का छल्ला, नाव के कील का छल्ला भी शनि शांति के लिए पहना जाता है। शमी वृक्ष की पूजा, दीपदान, जलदान तथा शमी के जड़ की अंगूठी को भी धारण किया जा सकता है। शनि पीड़ा निवारण के लिए इन औषधियों से स्नान करना भी लाभकारी बतलाया गया है। पीली सरसों, देवदारू, हल्दी, लोध, सरपुंखा, कुष्ठ, तीर्थ का जल, धान का लावा, बरियरा, लजालू, नागरमोथा एवं कंगुनी को मिलाकर जल में भिगोकर स्नान करने से भी ग्रह पीड़ा शांत हो जाते हैं। ये जितने भी उपाय हैं ये सभी प्रामाणिक और शास्त्रीय उपाय हैं। शनि पीड़ा निवारण के लिए अन्नदान, तुलादान, काले उड़द का दान, चना आदि का दान भी उत्तम बतलाया गया है। शनि पीड़ा निवारण के लिए शनि स्तोत्र का पाठ, शनि कवच का पाठ, शनि स्तुति आदि कराना एवं करना भी लाभप्रद होता है। शनि के कुछ लौकिक उपाय भी बतलाए गए हैं। प्रत्येक शनिवार को काली वस्तुओं का दान, शनिवार को नमक का त्याग, आचरण में पवित्रता, भिखारियों को तेल की पूड़ी, बैगन की सब्जी का दान, कोढ़ियों को दान भोजन, मछलियों को आटा, नदी में कोयला बहाना, ब्राह्मण की सेवा, कीकर की दातून का सेवन, सरसों तेल लगी रोटी कुत्ते या कौए को खिलाना, गरीबों को दान देना, चींटियों चिड़ियों को दाना देना, शक्कर खिलाना, शनिवार को भोजन में काली मिर्च, काले नमक का प्रयोग करना, मांस मदिरा का सेवन त्यागना आदि अनेकों लौकिक उपाय भी शनि पीड़ा निवारण के लिए बतलाए गए हैं। इनमें बहुत से सरल उपाय भी हैं जो आप कर सकते हैं, जिन्हें करने की आपकी शक्ति सामर्थ्य हो उसे अवश्य करना चाहिए। बहुत से लोग शनि दर्शन एवं शनि मंदिर में जाने के लिए भी बोलते हैं, परंतु ये शास्त्रीय विधि नहीं है। ग्रहों का दर्शन, ग्रहों के मंदिर में जाना ज़्यादातर शुभ नहीं माना जाता।
आप ग्रह शांति कर सकते हैं। ग्रहों का स्थापन मंत्रों से करके, उनका पूजन करके, हवन करके विसर्जन करना चाहिए। ग्रहों के दोष के शमन के लिए भगवान शिव रुद्र की उपासना श्रेयस्कर कही गई है। शनिदेव की पीड़ा की शांति के लिए भी मृत्युंजय रुद्र आराधन, हनुमत आराधन की विशेष महिमा बतलाई गई है। आशा है वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। शनि से संबंधित अन्य वीडियो तथा अन्य ग्रहों के भी विवेचन की वीडियो हमारे चैनल पर आती रहेगी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। अन्य लोगों को शेयर करिएगा। कोई प्रश्न हो तो आप कर सकते हैं। प्रामाणिक व्रत पर्व त्योहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।